वेल्केम बैक टू माय चानल इन दिस वीडियो टुट्योरियल वी डिसकस हाओ टू तो चार्ट जी पिती चाइश करते हैं इसके बारे में आज भारा बात करेंगे इस वडियों दर्ट सब से पर दोस्पे देखेंगे चार्ट जी-पिट यानि जी-पिट का फुलपार मोथा Generative Pre-trained Transformer ठीक है और इसमें जो है एक बड़ा लांग्वेज का model based chart GPT है ठीक है और यह जो बनाया open AI वारे ने और इसको launch किया नॉबंबर 30 2022 में ठीक है और यह basically जो भी data हम सवाल पूछते तो वो एकदम सटीक से जो आपको answer देता और जितने भी length का हो और कौन सा भी format में हो जितने भी deep level का जो आपका सवाल हो तो आपको सीधा सीधा जो है आपको answer मिलेगा और यह जो develop क्या language उज़ किया python उज़ के से अंदर ठीक है और इसको develop किया open AI और साथ में Microsoft का company यह दोनों मिला के इसको बनाए ठीक है और यह पोरा जो चलता platform इसका cloud computing platform के उपर इसको बनाए तो चली इसको check करेंगे थोड़ा इसमें क्या-क्या चीजे निकलता ठीक है तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए अगर आप एक programmer हो या तो आप web developer हो उसके लिए अगर आपको एक program चाहिए आपको मानलो आप एक simple HTML का login form आपको create करना ठीक है तो उसके लिए आपको code लिखना पड़ेगा HTML का जो भी है syntax आपको लिखना पड़ेगा लेकिन चार्ट GPT के अंदर आपको उतना भी नहीं है सिर्फ आप उसका question दे दो बस आपको coding जो है आपके सामने दिखाएगा ठीक है तो अचे लिए लिखते हैं आपके ठीक है एक example write a code code on HTML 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 for login page write a code on HTML for login page तो देखते हैं यहाँ पर क्या होता देखें आपर आपके सामने जो answer यहाँ पर आ रहे साथ में CSS भी लेके आ रहे हूँ राइट देखें पोरा एकदम सटीक से जो आपको चाहिए वैसे जो है आपके सामने बिल्कुल आपके सामने जो आ गया है तो इसको सीधा copy करना यह जो page है पोरा देखें है HTML start हो हाँ पे title भी शुरू हाँ पे उसके साथ में यहाँ पे style भी शुरू हुआ यहाँ बॉड़ी इसके अंदर CSS test करिंग style भी शुरू हो इसके अंदर ठीक है और यहाँ पे आते यहाँ पे जो body tag यहाँ पे उसके अंदर जो है like form action equal to like login.php method equal to post ठीक है और साथ में हाँ पे control भी यहाँ पे input type text यहाँ पे फिर input type यहाँ पे password है फिर button यहाँ पे यहाँ अगर आप इसको simply देखिए यहाँ पे copy क्या code को ठीक है और एक login.html तो अभी जो पेज है अभी यहाँ पे वो create हुआ अभी उसको open करेंगा आपे तो desktop इसे क्या मैं अभी इसको open कर रहाँ आपे ठीक है तो वह आपस desktop यहाँ पर यह login page यहाँ पर ready होगा desktop में आया हूँ आप इसको open करते दिख यहाँ पे तो आपके सामने page जो है ready हो गया right hardly few seconds एक या दो मिनित इक अंदर maximum तो उसमें से आपका जो farm है ready हो गया ठीक है तो और कुछ टेस्ट करेंगा आपे ठीक है ते लिए देखते हैं आपे एक्जामपल लेकिन बेसिक कंप्यूटर बेसिक कंप्यूटर स्किंस देखिए आपर दस क्वेशन जो है मैंने पूस्ट लिया अब देखिए दस क्वेशन आपके सामने प्रिपेर कर रहा हूँ बेसिक से ओपर लेकिए तो यह is like what is primary function of an operating system on a computer right what does the term cp stands for so how do you create a new folder on a windows computer right तो यह दस सवाल आपके सामने यह निक लेकिया आगे आप अगर आप और भी कुछ आपको पूछना चाहते इस एक्जामपल लगर आपको BIOS के बारे में so say example like what is you know full form of you know BIOS तो चली इस का अंसर ठीके बता रहे हां पर basic input output system उसके बारे में पूरे detail भी बता रहे हां पर देखिए तो यह जो है एक्दम सटीक से एक्दम स्टेट फारवड गूगल कंदर क्या है अलागले website को जाके दून के लेके आता हो बड़ यहां पर क्या है आपके सामने बिलकुल और यह को पूरा जो है एक copyright पर ही है ठीक है यह कहीं से भी copy करके नहीं यह लेकिन इसको properly wording के साथ match होके आपके सामने जो लिखना है वही लि जीपिटी अगले उडियों के अंदर में एक नए एक्जामपल लेकिया होगा चार्ट जीपिटी को पर धन्यवार्द है